नमस्कार, और एक नया वीडियो में आप लोगों को स्वागत करता हूँ। दोस्तों, बहुत सारे लोग साउंड पॉड अभी यूज कर रहे हैं जीपे का, बट एक प्रॉब्लम आ रहा है जो मेजर प्रॉब्लम है, लैंग्वेज चेंज करने के बाद ये साउंड पॉड जो है बात करना बंद कर दे रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, किस तरफ से इसको सॉल्यूशन कर सकते हैं घर में बैठे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये जो स्पीकर देख रहे हैं, ये स्पीकर जब लॉन्च हुआ है, लॉन्च होने के टाइम पे जो लैंग्वेज सिलेक्ट कर दिया गया था वो है आपका इंग्लिश। इसके बाद जब आप लैंग्वेज चेंज करते, जो वर्ड है वो अपडेटेड नहीं रहते हैं, तब आप लैंग्वेज चेंज जब करते हैं तो अपडेट नहीं हो पाते हैं, टाइम लगता है, इसलिए वो बोलना बंद कर देता है। तो इसके लिए क्या करना है, बैक साइड में एक कस्टमर केयर का नंबर मिल जाएगा आपको साउंड पॉड का, नहीं तो साउंड बॉक्स के ऊपर ही एक नंबर मिल जाएगा आपको सपोर्ट का, जो नंबर मैं आपको बता देता हूँ, one eight double zero three zero nine seven five nine seven, one eight double zero three zero nine seven five nine seven. ये जो नंबर है, इस नंबर पे कॉल करना है। कॉल करने के बाद आपका साउंड पॉड का नीचे में I M E I number है, इस नंबर को आपको बताना है कस्टमर केयर में, और आपका जो है कंप्लेंट रेट कर दिया जाएगा। उसके बाद कुछ टाइम के अंदर आपका जो है स्पीकर को अपडेट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। इसको छोड़ के और कोई भी आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं कर सकता है। मतलब आपका साउंड बॉक्स बता नहीं रहा है, इंग्लिश में बताया था बट उसके बाद लैंग्वेज चेंज करने के बाद बता नहीं रहा है, तो साउंड बोर्ड में अपडेट इशू हो चुका है। आप कस्टमर केयर में फोन करके आपको इसको अपडेट कर लेना है। इसके बाद भी नहीं होता है तो कस्टमर केयर में अगेन एक वीडियो करके मेल के थ्रू भेज सकते हैं, नहीं तो उन लोगों को अगेन बता सकते हैं। ये जो है सिक्स मंथ के अंदर आपका ये रिप्लेस हो जाएगा। ये जो प्रोडक्ट है चला जाएगा कंपनी के पास, अगेन आपको एक नया स्पीकर देके जाएगा। यही है कुछ इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को आज इस वीडियो में शेयर किया हूँ। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।